नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Knowledge Buzzz और आज के वीडियो में हम बात करेंगे आरबी आरबीआई के सिक्योरिटी गार्ड के वैकेंसी के बारे में बात करेंगे, जहां टोटल नंबर ऑफ पोस्ट निकला हुआ है 241 और ये बहुत ही आसान मौका है आरबीआई में सिक्योरिटी गार्ड या फिर आरबीआई में जॉब करने का। इससे आसान मौका आपको दोबारा नहीं मिलने वाला है। और यहाँ पे अगर आप देखें तो यहाँ पे अगर आप देखें तो ये कब से आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं, तो 22 जनवरी 2021 से इसका रजिस्ट्रेशन, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुका है और 12 फरवरी 2021 तक आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। पेमेंट भी आप 12 फरवरी 2021 तक ही आपको पेमेंट कर देना है। और एग्जाम जो आपका होगा फरवरी और मार्च के महीने में होगा, मतलब मान के चलिए कि मार्च फर्स्ट वीक में आपका एग्जाम होगा, ठीक है। उससे पहले आपका एग्जाम नहीं होगा, मार्च फर्स्ट वीक में आपका एग्जाम हो सकता है। और बहुत ही आसान मौका होगा क्योंकि बहुत ज़्यादा बच्चे इस फॉर्म के लिए अप्लाई करते नहीं है, तो ये आपको अच्छा मौका है। तो जो भी इंपॉर्टेंट लिंक होगा वो मैं आप लोग को प्रोवाइड करवा दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप वहां से जाके अपने ऑनलाइन फॉर्म को भी फिल कर सकते हैं। अगर हम बात करें वैकेंसी के बारे में तो सबसे ज़्यादा वैकेंसी है महाराष्ट्र में चौरासी वैकेंसी और जनरल कैटेगरी 113, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी 18, ये ओबीसी कैटेगरी होगा, ये एससी कैटेगरी और ये जो 33 दिख रहा दिख रहा आपको एसटी कैटेगरी का है। आपको अप्लाई करना चाहिए। अगर आप रिजर्वेशन कैटेगरी में आते हैं तो ईडब्ल्यूएस से बिना सोचे अप्लाई कीजिएगा, क्योंकि सर्टिफिकेट आपको उसी समय नहीं चाहिए जिस समय आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, फाइनल ज्वाइनिंग होगा, उस समय आपको सर्टिफिकेट चाहिए। तो ज़रूरी नहीं है कि अभी आपका सर्टिफिकेट बना भी हो, बना ज़रूरी होना चाहिए, बाद में भी बनवा सकते हो। अगर हम बात करें एज लिमिट के बारे में तो यहाँ एज लिमिट होगा जनरल कैटेगरी आप देखिएगा 25 साल होना चाहिए, ओबीसी कैटेगरी को 3 साल का रिलैक्सेशन मतलब 28 साल और एससी एसटी कैटेगरी 30 साल होना चाहिए, ठीक है। मैक्सिमम एज लिमिट यही रखा गया है। और डेट कैलकुलेट किया जाएगा एक एक दो हज़ार इक्कीस से आपका डेट कैलकुलेट किया जाएगा डेट ऑफ बर्थ को। उसके बाद अगर हम बात करें यहाँ नीचे चलते हैं तो यहाँ देखिएगा टेंथ पास होना आपको ज़रूरी है इस फॉर्म को फिल करने के लिए। अगर आप ग्रेजुएट ग्रेजुएट है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो ग्रेजुएट आप शो नहीं कीजिएगा, आप केवल अपने आप को दिखाइएगा कि आप केवल टेंथ पास है, तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, नहीं तो प्रॉब्लम हो सकता है। आगे देखिएगा, कोशिश कीजिएगा कि जिस स्टेट से आप बिलोंग करते हैं उसी स्टेट से अप्लाई कीजिएगा, चाहे कितना भी कम सीट हो फिर भी आप उसी स्टेट से अप्लाई करने का कोशिश कीजिएगा, ठीक है। ऐसे कोशिश किए दूसरे स्टेट से भी अप्लाई कर सकते हैं, करके देखिएगा आप लोग, ठीक है। आगे देखिएगा, आगे देखिएगा यहाँ पे नीचे अगर हम जाते हैं, ठीक है, नीचे अगर हम जाते हैं यहाँ पे स्कीम ऑफ सिलेक्शन क्या होगा, रिटन एग्जाम लिया जाएगा, ठीक है, रिटन एग्जाम लिया जाएगा, ऑनलाइन टेस्ट लिया जाएगा और ऑनलाइन टेस्ट लिया जाएगा रीजनिंग का, English का और न्यूमेरिकल एबिलिटी मतलब मैथ्स का। 40 नंबर का रीजनिंग, 30 नंबर का English और 30 नंबर का मैथ्स होगा। टोटल 100 नंबर के क्वेश्चन होंगे और मैक्सिमम मार्क्स कितने होंगे, 100 नंबर, और आपको टाइम दिया जाएगा 80 मिनट है। इससे आसान दोस्तों एग्जाम आपको नहीं मिलेगा, क्योंकि यहाँ जो क्वेश्चन होगा बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। मैंने बहुत सारे वीडियो बनाया RBI SECURITY GUARD पर, लास्ट ईयर जब एग्जाम हुआ था तो बहुत सारे वीडियो बनाया, तो उनको भी आप देख लीजिएगा, तो उससे भी बहुत कुछ आइडिया हो जाएगा, उससे लेवल हार्ड नहीं होगा। तो प्लेलिस्ट भी शायद मैंने बनाया होगा और कोशिश करूँगा कि आप लोग को ऑनलाइन क्लास भी मैं प्रोवाइड करवा दूँ। देखिएगा, out of the above three paper, test of reasoning, numerical ability, और ये English Hindi में होंगे और जो English होगा वो English में होगा। There, there will be no negative marking. देखिएगा यहाँ नेगेटिव मार्किंग भी नहीं है। देखिएगा इस एग्जाम में कोई नेगेटिव मार्किंग भी नहीं है, तो आप पूरे के पूरे सौ क्वेश्चन बना सकते हैं। और नो सेक्शनल कटअप, मतलब आपको जो मार्क्स लेके आना ओवरऑल, ओवरऑल आपका कटअप जाएगा। तो कोशिश कीजिए कि सेवेंटी, सिक्सटी, सिक्सटी, सेवेंटी के बीच में अपना स्कोर रखिए, बहुत है। Other detail information regarding the test hangout में आपको देखने को मिलेगा, उसको भी मैं बता दूंगा। और अगर हम बात करें यहाँ पे, अगर हम कुछ और भी इंपॉर्टेंट पॉइंट को अगर हम देखें, प्री एग्जाम ट्रेनिंग भी आपको मिल सकता है और यहाँ शायद ऑफिस का एड्रेस दिया हुआ है और टेस्ट सेंटर के बारे में नीचे बताया गया होगा, ठीक है। अगर, अगर आपने कोई भी एग्जाम सेंटर कोई भी स्टेट दे दिया तो उसके बाद आप चेंज नहीं कर सकते हैं, तो ये बात भी आप ध्यान रखिएगा। तो सोच समझ के इस फॉर्म को फिल कीजिएगा। और इस फॉर्म को फिल करने का जो फ़ी लग रहा है, नॉन पचास रुपये सैलरी पे जनवरी, अच्छा शायद पचास रुपये ही लगेगा इस फॉर्म को फिल करने का, तो बहुत ही कम है दोस्तों यहाँ पे, ठीक है। तो बहुत ही अच्छा, सच में बहुत अच्छा मौका है आपके पास, बहुत ही आसान एग्जाम है यहाँ पे। और दी कैंडिडेट will appear, इस एग्ज़ाम में जाना चाहते हैं तो आपको सारा खर्चा खुद ही उठाना होगा इस एग्ज़ाम को देने के लिए, यही लिखा गया है। एग्ज़ाम देने जाएंगे तो ओरिजिनल आईडी प्रूफ ले लीजिएगा, जहाँ पे डेट ऑफ बर्थ आपका पूरा पूरा लिखा हो। कभी-कभी आधार कार्ड में डेट ऑफ बर्थ दे लिखा होता है तो आप लोगों को दिक्कत हो सकता है वैसे। चलिए अब भी यहाँ पे और कुछ तो मुझे नहीं दिख रहा है, तो फिलहाल इतना ही इस वीडियो में। अगर कुछ भी अपडेट होगा, देखिएगा फ़ोटो के बारे में मैं बता दूं कि बीस के बी से ज़्यादा नहीं होना, होना चाहिए ये फ़ोटो, और सिग्नेचर आपका बीस नहीं, फ़ोटो पचास के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, सिग्नेचर आपका बीस के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, सिग्नेचर आपका कैपिटल में नहीं होना चाहिए, रनिंग लेटर में होना चाहिए। और अप्लाइंग कैसे प्रोसीड, मतलब इसका जो link होगा ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म का, वो मैं आप लोग को प्रोवाइड करवा दूंगा, ठीक है। ये देखिए link आ गया, तो ये link मैं आप लोग को दे दूंगा, यहाँ से आपको अप्लाई करना है। सबसे पहले न्यू रजिस्ट्रेशन में जाना है, न्यू रजिस्ट्रेशन में जाके आप अपना बेसिक डिटेल फिल कीजिएगा। तो इसके बाद आपको आ, कुछ इन्फॉर्मेशन मिलेगा, मतलब रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड आपको दिया जाएगा आपकी ईमेल आईडी और फ़ोन पे। और उसके बाद फ़ोटो अपलोड करना है, डिटेल अपलोड करना है, फिर प्रीव्यू देखना है, फिर पेमेंट करना है। तो ज़्यादा कुछ है नहीं इसमें, तो बहुत कुछ है, कम है। इसके अलावा इसके अलावा इस वैकेंसी के रिगार्डिंग कोई भी आप लोग को डाउट होगा, कोई सवाल होगा तो आप लोग कमेंट करके मुझसे पूछिएगा। वीडियो आप लोग को अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करके चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। आशा करता हूँ कि आज का दिन आप लोग का काफ़ी अच्छा रहे। अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं। Thank you.